ऑलराइट हे गाइस, आप सबका वेलकम है मेरे इस tutorial में। आज मैं बताऊंगा आपको कि मैं reels कैसे क्रिएट करता हूं अपने instagram की। और लाइक मैं वैसे नहीं बताऊंगा डायरेक्ट सीधा स्ट्रेट टू पॉइंट जंप करके वीडियो के ऊपर, मैं आपको बेसिक से बताऊंगा कि आप कैसे करना सीख सकते हैं इसे बहुत ही ईजिली। क्योंकि जितने भी वीडियोस मैंने नेट पे देखी हैं वो सब मेरी तरह सेटअप यूज़ करके नहीं बनाते हैं। अगर मैं आपको सेटअप पे समझाऊंगा तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, वो सर के ऊपर से निकल जाएगी चीज़। तो उस चीज़ के लिए थोड़ा-थोड़ा मैंने स्टेप बाय स्टेप tutorial बनाना सोचा है कि इस बार मैं आपको बताऊंगा कि इफ़ेक्ट्स को सही से कैसे अप्लाई करते हैं वीडियो के ऊपर, और फिर उसके नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि उसकी कलर ग्रेडिंग कैसे करते हैं और बाकी सारी चीज़ें कैसे करते हैं, प्रोसेस कैसे करते हैं instagram पे डालने के लिए। और लाइक जैसे आप जानते होंगे कि मेरी instagram पे बहुत क्लियर वीडियो आती है, तो वो डी एस एल आर की वजह से नहीं है, मेनली मेनली होती है कि एक्सपोर्ट सेटिंग भी आपकी अच्छी होनी चाहिए, इसलिए आपकी क्वालिटी आएगी। सो ये सब भी मैं बताऊंगा। सो जंप करते हैं यहाँ सबसे पहले, अ, वी एन की तरफ। ये है वीडियो एडिटर। अगर आपको नहीं मिलता ये वीडियो एडिटर तो आपको प्ले स्टोर पे जाना है, वी एन लिखना है और ये आ जाएगा। और फ्री है ये, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। और जो जो इफ़ेक्ट्स आपको चाहिए होते हैं वो सारे इसके अंदर हैं। सो ये थोड़ा ज़्यादा एम बी का है, आपको download में थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन जैसे ही हो जाए फिर आपने करना है ओपन इसे, ठीक है। अब ये बहुत ही अच्छा है क्योंकि ये पीसी पे भी है, मैक पे भी है, फ़ोन में भी है, तो आप पे कोई भी सिस्टम हो आप उस पे कर सकते हैं। तो मतलब अगर मैं पीसी के लिए tutorial नहीं बना रहा और इस पे बना रहा हूँ तो ये पीसी में भी है सॉफ्टवेयर, तो आप सेम यूज़ कर सकते हो उसे, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ सबसे पहले ये प्लस का आइकन आपको दिख रहा होगा, ये प्लस वाले पे क्लिक करना है, ठीक है। फिर उसके बाद आपने जाना है new प्रोजेक्ट में। new प्रोजेक्ट में मैंने सबसे पहले एक वीडियो अपनी रिकॉर्ड कर रखी है सिंपल, क्योंकि हर बंदा यहाँ पे ऐसी ही वीडियो क्लिक करता है, अगर मैं कुछ ना ही कहूँ, क्योंकि सारे बंदों ने फेस की वीडियो ली, उठाई और डाल दी। उन किसी के वीडियो में मैंने सेटअप नहीं देखा है। जितने भी बंदों ने मुझे टैग करा था रील में, बहुत कम लोगों के पास 10 से 12 लोगों पे सेटअप है। तो मैं ये चाहता था ये वीडियो बिल्कुल सेटअप पे बेस ना हो, मतलब वीडियो हो कहीं पे भी हो और ये effect वर्क करे। तो सबसे पहले जो आपको इस वीडियो में देखना है वो है कि मेरे चेहरे पे बहुत लाइट आ रही है। अगर मैं आपको यहाँ से प्ले करके दिखाऊं तो आप देख सकते हैं यहाँ ये ऐसे मैंने फेस मूव कर रखा है। मैं आपको ट्रैकिंग भी बताऊंगा कैसे होगी, इसलिए मैंने फेस मूव करा है इसमें।
और लाइट भी ज़्यादा रखी है जैसे आप सबकी वीडियो में होती है, ठीक है। तो यहाँ सबसे पहले आपने जाना है इस वीडियो पे क्लिक करके और इसके थोड़ी एडजस्टमेंट करनी है। तो यहाँ अभी एडजस्टमेंट दिख नहीं रही है सही से मुझे, तो फ़िल्टर की तरफ बढ़ते हैं यहाँ एडजस्ट में, ठीक है। तो यहाँ ये मिल गया ऑप्शन, ठीक है। तो अब मुझे यहाँ सबसे पहले करना है एक्सपोज़र को डाउन। तो आप किसी भी एडिटर में वर्क कर रहे हो, चाहे मैं किसी भी एडिटर में फ़र्स्ट टाइम भी वर्क करता हूँ, तो मुझे बस थोड़ा सा मिनट लगता है, एक या दो मिनट उस एडिटर को अटैप्ट करने में। सो इससे क्या होता है, आपको पता चलता रहता है कि हाँ मुझे क्या करना है, मेरे को क्या सेटिंग चाहिए। सेटिंग कहीं नहीं बदलेगी, एक्सपोजर हर एडिटर में अवेलेबल होगा, कॉन्ट्रास्ट हर में अवेलेबल होगा। तो आपको वो वो चीज़ें सीखनी है जो आपके लिए काम आएगी। सो यहाँ एक्सपोज़र बहुत ज़्यादा है तो एक्सपोज़र को मैं करूँगा कम। सो आप देख सकते हैं अब मेरी जो वीडियो है वो थोड़ी ब्लैक टाइप से में हो गई है। तो डरिएगा नहीं, ब्लैक टाइप भी चलती है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। मेरी जो वीडियो होती है वो एक्सपोज़र में पॉइंट माइनस टू का रहता है उसमें एक्सपोज़र, तब वो इतनी अच्छी दिखती है। तो आप सोच सकते हैं कितना रख सकते हो आराम से। फिर यहाँ मेरे फेस पे थोड़ा ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट है तो मैं कॉन्ट्रास्ट हटाऊँगा, क्योंकि अगर मैं कॉन्ट्रास्ट बढ़ाऊँगा तो आप देख सकते हैं मेरा जो ब्लैक कलर है वो ज़्यादा एनहेंस हो रहा है और मुझे ज़्यादा एनहेंस नहीं करना है। और ब्राइटनेस को भी थोड़ा पुल डाउन करूँगा हल्का सा। अगर मैं ज़्यादा ही पुल डाउन करूँगा तो आप देख सकते हैं नेक के मेरे यहाँ शेडो आ गई है, तो वो शेडो भी नहीं चाहिए मुझे, मुझे चाहिए परफेक्ट, ठीक है। तो मैं यहाँ में बस हल्की सी शेडो डाउन करूँगा। और जो सैचुरेशन होती है आप उसे पूरा वे अप टू माइनस भी कर सकते हैं अपने इफ़ेक्ट्स को दिखाने के लिए, या आप थोड़ी सी सैचुरेशन बाद में ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये इफ़ेक्ट्स डालने के बाद करना, क्योंकि इफ़ेक्ट्स डालने के बाद ही वो चीज़ अच्छे से आएगी सामने, ठीक है। तो अभी इन दोनों चीज़ों को आप छोड़ दीजिएगा और इन पे मत फोकस करिए, क्योंकि इस पे एक सेपरेट वीडियो है कलर ग्रेडिंग पे, वो भी मैं एक या दो दिन में डाल दूंगा। सारी बन गई हैं वीडियोस, अब बस पोस्ट होनी होनी रह गई हैं, ठीक है। तो यहाँ से अब टेम्परेचर पे आना है और देखना है कि मेरे जो स्किन टोन है मुझे ब्लैक वो ब्लू चाहिए या वार्म चाहिए। तो मुझे ब्लू टाइप में चाहिए, क्योंकि जो भी effect होते हैं वो ब्लू पे ज़्यादा दिखते हैं इन कंपैरिजन ऑफ येलो, ठीक है। तो यहाँ से थोड़ा ब्लू। अब विनियट ज़रूर यूज़ करना, मेरी हर वीडियो में आपको विनियट दिखेगा अगर आप नोटिस नहीं करते हो। उससे क्या होता है, जो आपके आ, साइड की डिस्ट्रैक्शंस होती हैं ऊपर और नीचे, जैसे लिखा आता है कुछ टेक्स्ट, तो उससे ये सारी चीज़ें हट जाएंगी। तो यहाँ इन सब चीज़ों को हटाने के लिए आपको विनियट यूज़ करना है। तो इधर जाएंगे तो वाइट विनियट आएगा, मुझे वाइट नहीं चाहिए, मुझे ब्लैक विनियट चाहिए।
तो मैं यहाँ ब्लैक ऐड करूँगा तो आप देख सकते हैं ये परफेक्ट लग रहा है। अब शार्पन में आना है तो मुझे अगर आप ओवर शार्प कर देंगे तो आपकी वीडियो instagram पे फट जाएगी, ठीक है। और अगर आप कम शार्प करेंगे तो आपकी वीडियो क्लियर नहीं दिखेगी। सो, इसके लिए प्लीज़ ज़रूर फॉलो करना, जो नेक्स्ट वीडियो मैं बताऊंगा उसमें ये बहुत अच्छे से एक्सप्लेन्ड होगा। अभी तो जस्ट मैं ट्रैकिंग और उस पर वर्क कर रहा हूँ और सिंपल कि आप कैसे डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ह्यूज़, ह्यू की तरफ बढ़ते हैं। ह्यू में मतलब आपको ना जो फेस टोन होता है उसको फेस टोन पे लाना होता है। जैसे मेरी फेस टोन आप देखोगे बिल्कुल स्किन टोन की होती है, तो मुझे भी यहाँ स्किन टोन लानी है तो ये येलो है, हल्की सी मैं इधर करता हूँ तो स्किन टोन की तरफ आ जाता हूँ। मैंने इस टाइम कोई भी डी एस एल आर से शूट नहीं कर रखा है, क्योंकि आप सब फिर कहोगे कि डी एस एल आर में अलग क्वालिटी आती है, फ़ोन में अलग आती है, इसलिए यार मैंने फ़ोन से ही शूट करा है अपना। और बिल्कुल रॉ लोकेशन में पीछे से लाइट आ रही है, हर चीज़ आ रही है, बस मुझे effect डाल के दिखाना है आपको अच्छे से कि कैसे हो सकता है। फिर हाईलाइट की तरफ बढ़ना है। हाईलाइट से क्या होता है, जो आपके चेहरे पे चमक होती है वो कम हो जाती है। अगर आप इधर बढ़ाओगे, मतलब इधर बढ़ाओगे तो बढ़ जाएगी वो चमक, और इधर करोगे तो घट जाएगी। तो मुझे चमक थोड़ी बढ़ानी होती है। शेडो हमेशा देख के करिएगा, थोड़ी सी शेडो ओपन कर सकते हैं, मतलब प्लस छः प्लस पाँच तक, जब आपकी अंडर मतलब आप धूप में ले रहे हो और आपकी फुटेज काली हो गई है तब के लिए होता है ये, ठीक है। अब यहाँ मुझे हाल फिलहाल में पूरा सब समझ में आ गया होगा और यहाँ अप्लाई टू ऑल कर देना है, ठीक है। अब उसके बाद आप देख सकते हैं मेरी वीडियो पहले से थोड़ी बेटर लग रही है जो थी, ठीक है। अब उसके बाद अगर मैं देखूँ तो मुझे ऐड करना है effect, तो जो मेरा effect है वो कुछ यहाँ से चालू होगा, मतलब फेस हिल रहा है। पहले तो मुझे नॉर्मल रखना है, मतलब यहाँ पे आया effect, तो मैं यहाँ जाऊँगा और इम्पोर्ट करूँगा ये effect. तो अब देख सकते हो आप यहाँ ये effect आ गया है और ये भी आपको मिल जाएगा, टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगा, नेट पे अवेलेबल नहीं होगा ये बिल्कुल भी effect, ठीक है। तो आपको टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना मस्ट है इसके लिए, क्योंकि नेट पे डालते ही प्रॉब्लम इश्यूज़ बहुत सारे काउंटर और हर चीज़ आ जाती है, तो ये यहीं पे है, नहीं तो आपको परचेज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो टेलीग्राम के लिए बस मैं डाल रहा हूँ थोड़ा सा। उसके बाद आपने यहाँ देखना है कि ये कितनी देर तक effect चल रहा है। तो मेरा effect कुछ इतनी देर तक है। सबसे पहले ये होता है, फिर लोड, फिर हल्का सा, ठीक है। अब मुझे ये effect को अच्छे से अपनी आइज़ पे भी करना है। अगर मैं इसकी स्पीड कर दूँ स्लो, तो यहाँ आप देख सकते हैं जो मेरा टाइम ड्यूरेशन है वो बढ़ता जा रहा है। यहाँ पे दो सेकंड तक पहुँच गया है। अब मैं इसे और स्लो करूँगा, और स्लो, और स्लो, और जो एट दी एंड का टाइम होता है तो यहाँ अच्छे से कस्टमाइज़ करने दो एक बार कि बिल्कुल अच्छे से लगे। तो यहाँ दो सेकंड के लिए मुझे परफेक्ट लग रहा है, वो बस एक्सप्लेन करने के लिए। अब उसके बाद आपको जाना है इसके अंदर, इस वीडियो को लेके इस पर क्लिक करना आप, ठीक है। और इसकी जो ब्लेंडिंग मोड होती है उसमें जाना है, ब्लेंडिंग में, ठीक है। फिर आपको स्क्रीन पे क्लिक करना है। अब देख रहे होगे जो effect होगा वो पहले से ज़्यादा पॉप हो रहा है। अगर मेरी यहाँ फुटेज पीछे की ओवर होती ब्राइट तो वो दिखते ही नहीं इफ़ेक्ट्स, बिल्कुल उसी में छुप जाते। अब जो effect दिख रहे हैं वो बिल्कुल बराबर दिख रहे हैं मुझे। तो यहाँ ब्लेंडिंग तो पक्की हो गई है। अब इसे टिक कर देता हूँ। अब इसको आइज़ के ऊपर लेके आता हूँ। अब जो एडजस्टमेंट होती है उसे आइज़ के अकॉर्डिंग पे रखना और आँखों की पुतलियों के पास रखना है अपने, मतलब आप आइज़ के लेवल पे भी ला सकते हैं अच्छे से। जैसे अगर मैं बोलूँ यहाँ पे, यहाँ पे effect आ रहा है, ठीक है, तो ये यहाँ पे आया, यहाँ पे थोड़ा साइड गया है मेरा फेस। अब की फ्रेम कर देना है, यहाँ की फ्रेम का बटन होगा। उसके बाद की फ्रेम से क्या होता है, यहाँ बिल्कुल अच्छे से आपको प्लेसमेंट करनी है, जैसे ये है तो प्लेसमेंट करनी है आइज़ के ऊपर फिर से, ठीक है। फिर अब नेक्स्ट पे बढ़ना है अपने, और ये कुछ ज़्यादा आगे आ गया मैं, तो यहाँ आपको थोड़ा सा आगे आना है ये। अब की फ्रेम ऐड करना है। अब यहाँ से इस वीडियो को थोड़ा आगे सरका देना है, ठीक है। अब देख सकते हैं वो आइज़ पे परफेक्ट आ गई है। थोड़ा थोड़ा फ़ोन में कभी ग्लिच हो जाता है, effect दिखता नहीं है सही से। फिर थोड़ा सा आगे जाना है आपने। अब देखोगे कि मेरा फेस थोड़ा उधर हो गया है, तो यहाँ मुझे की फ्रेम ऐड करना है अभी। वो अपने आप ऑटो ऐड हो जाएगा अगर आप मूव करेंगे तो, ठीक है। तो यहाँ अगर मैं अब थोड़ा सा आगे आता हूँ तो अब मेरा फेस इधर आ गया है, तो अब इधर के लिए इधर प्लेस कर दिया मैंने। अब मेरा फेस इधर जा रहा है हल्का सा, मतलब ये लास्ट वाला जो है वो पोर्शन में इधर जा रहा है। तो थोड़ा सा इसे पकड़ के इधर की साइड पे, ठीक है। तो अब अगर मैं इसे प्ले करके देखूं तो यहाँ ये स्टार्ट में अभी गलत जगह पे है, तो इसको कोई बात नहीं, की फ्रेम कर लेते हैं हम फिर से। हिल गया होगा वो शायद, इसको इधर ही कर लेते हैं अच्छे से। तो अब यहाँ पे जो ये फेस है, अब इसके आगे यहाँ पे जा रही है ये, तो हमेशा थोड़ा-थोड़ा आगे प्ले करके आप देख सकते हैं और ईज़िली उन्हें अच्छे से मूव करके आइज़ के ऊपर रख सकते हैं। तो अब आप देखेंगे बिल्कुल यहाँ थोड़ा सा आगे पीछे जा रहा है, तो यहाँ भी अच्छे से मैनेज कर दिया। तो अब आप देखेंगे अगर मैं प्ले करता हूँ तो यहाँ आइज़ पे आए, ये इधर और इधर मूव। तो ये बहुत ही सिंपल सी जो ट्रिक थी वो ये है ट्रैकिंग की, कि आपको की फ्रेम उस उस जगह पे करना है और उस उस जगह पे मैच करना है, ठीक है। अब अगर मैं आपको ट्रिक बताऊं, जैसे मैं हैंड पे करता हूं तो मैं हमेशा फिंगर को ट्रेस करता हूं अपनी, कोई भी, जैसे अंगूठे को आपने देख लिया, चाहे रिंग फिंगर को देख लिया, किसी एक भी फिंगर को आप सेलेक्ट करके वहाँ ट्रेस कर सकते हैं। सो इतना सा एक्सप्लेन करने में यहाँ तेरह मिनट पार हो गया है मेरे को। तो होप सो आगे वाले tutorial में मैं आपको बताऊंगा कि जैसे कलर ग्रेड करते हैं वो कैसे करते हैं। और ये वाला आपको होप सो ट्रैकिंग सही से समझ आया होगा, क्योंकि ट्रैकिंग ही समझना मेन है। और जिस भी पार्ट पे, जैसे आपको हेड पे लगाना है कोई स्टिकर, तो आप हेड के कोई नोज़ को ट्रैक ट्रेस कर सकते हैं। नोज़ को सेंटर रखिए हमेशा, तो कुछ सेंटर सोच के आपको हमेशा रखना पड़ता है। जैसे यहाँ मैंने आइज़ को रखा था तो वो ट्रेसिंग में परफेक्ट आया था। अब उसके बाद ना जब हो जाए आपकी क्लिप पूरी, और ये सारे इफ़ेक्ट्स भी आपको मिल जाएंगे टेलीग्राम ग्रुप पे, तो आप वहाँ जाके भी download कर सकते हैं। फिर एक्सपोर्ट पे आना है। अब एक्सपोर्ट की सबसे अच्छी बात है यहाँ पे, यही मैं बताऊँगा। चलो थोड़ा हिंट दे देता हूँ आपको, हमेशा सिक्सटी एफ पी एस पे लेके जाना है। थोड़ा फ़ोन ना हीटअप होगा और बिट रेट को भी हाई रखना है इसमें हमेशा। थोड़ा हाई से लो रखते हैं, मतलब जो चौबीस की बिट रेट होती है वो मानी जाती है हमारे instagram के लिए। तो ये स्पेसिफिकली इसी चीज़ के लिए। और रिजोल्यूशन भी मैं बताऊंगा अभी, खैर आप टेन एट्टी पी से कर दीजिए, उसके बाद मैं बताऊंगा फोर के।
की भी फ़ायदेमंद होती है जब आप instagram पे अपलोड करते हैं, लेकिन अभी टेन एट्टी पी ही करिए, ठीक है। फिर उसके बाद टिक कर दीजिए एंड टाइटल जो भी लिखना है लिख दीजिए, जो भी आपको चाहिए। यहाँ ये एक्सपोर्टिंग हो रही है। एंड थैंक यू गाइज, आपने ये tutorial देखा। जैसे अप्लाई करते हैं, स्क्रीन effect ही यूज़ करा जाता है और ट्रैकिंग ऐसे ही होती है, तो सारे effect ऐसे ही डलते हैं। और थोड़ा हमेशा अपनी जो भी वीडियो होती है उसको थोड़ा डार्क इन्वायरमेंट में शूट करें। So thank you guys and please stay tuned, परसों भी tutorial आ जाएगा एंड सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना।